क्या मैं आपको दिखाई दे रहा हूं? क्या अब मैं आपको दिखाई दे रहा हूं? It is said that the most beautiful things are always hidden. Hello everyone, my name is Vikram Sharma and I welcome you all to my YouTube channel. क्या आपने ऐसी किसी जगह का नाम सुना है या फिर आप किसी ऐसी जगह पे गए हैं जहां पे समय शून्य के बराबर है? वो जगह इस धरती पर ही एग्जिस्ट करती है और उस जगह पर यहां की इस धरती के करोड़ों साल और वहां का एक सेकंड। क्या आपने सुना है कि वहां पे समय और आयु एक गति तक बढ़ जाते हैं? वो जगह इस धरती पर ही एग्जिस्ट करती है और उस जगह का नाम है शंग्रीला घाटी। आज हम इसी के बारे में जानेंगे। वी जनरली नो अबाउट कि हम थ्री डायमेंशन में जीते हैं हम ह्यूमंस, बट जो ये शंग्रीला घाटी है ये फोर्थ डायमेंशन का प्लेस माना जाता है। आज इस पूरे लेक्चर में मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको एक ऑथेंटिक और एक क्रेडिबल इंफॉर्मेशन डिलीवर कर सकूं रिलेटेड टू द शंग्रीला घाटी। आपको ये लेक्चर बहुत इंटरेस्टिंग और रेलिवेंट लगेगा क्योंकि जिन कनेक्शन से, जिन टॉपिक से हम इस लेक्चर को रिलेट करने की कोशिश करेंगे तो आपको सच में ऐसा लगेगा कि ये जगह सच में एग्जिस्ट करती है। मैं अपना कोई पर्सनल व्यू पॉइंट नहीं दे रहा कि ये जगह एग्जिस्ट करती है नहीं करती। I have assimilated a lot of information. मैंने काफी सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया है, उसको स्टडी किया है और based upon my duty, being your mentor, being your teacher, being your friend, तो मेरा काम है उस इंफॉर्मेशन को आपको डिलीवर करना। My work is not to कि मैंने यहाँ पे दो तीन चार पांच YouTube वीडियोस देख लिए और उसका एक क्रक्स बनाया और आपको डिलीवर कर दिया। नहीं नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। मैं जो भी इंफॉर्मेशन लाता हूं, जो भी आपको डिलीवर करता हूं, मैं आज भी, क्योंकि एज आई टोल्ड यू कि मैं एक ऑफलाइन टीचर भी हूं सिविल सर्विसेज का, तो मैं ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन में ज्यादा बिलीव रखता हूं। और आज भी मैं टेक्स्ट बुक्स, जो बुक्स हैं उसके इंफॉर्मेशन पे ज्यादा रिलाई करता हूं, फिर मैं इंटरनेट पर जाता हूं। यूट्यूब पे ठीक है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाता है, बट आपको ज्यादा नहीं इंफॉर्मेशन आपको वहां पे नहीं मिल पाएगा। तो because I believe in the traditional studying, जो आपको इंफॉर्मेशन, जो जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो जो क्रेडिबल इंफॉर्मेशन आपको न्यूज़पेपर में मिलता है, इतना क्रेडिबल इंफॉर्मेशन आपको ऑडियो विजुअल मीडिया में नहीं मिल सकता। तो सिमिलरली टेक्स्ट बुक्स ही होती हैं पढ़ने की, फाइनली वही एक क्रेडिबल सोर्स होती है हमारे लिए। हाँ, इंटरनेट को भी आप रेफरेंस के लिए यूज कर सकते हैं, बिल्कुल वो भी एक अच्छा माध्यम है। तो उसी के बेसिस के ऊपर मैंने आपको यही आज बताना है, आप अपना व्यू पॉइंट जनरेट कीजिएगा। शंग्रीला घाटी, हम सब इसके बारे में जानेंगे। तो आपने, मैं आपसे दोबारा पूछूंगा, आपने कभी ऐसी कोई जगह देखी है या फिर आपने, आप कभी गए हैं कि इस धरती के करोड़ों साल और वहां का एक सेकंड, वहां पर जाके इंसान डेथलेस हो जाता है।
He will not die, he और she will not die, वो एक तरीके के अमर हो जाएंगे। और उस जगह का कनेक्शन यूनिवर्स से भी है कुछ ना कुछ, और वह जगह इंडी, इंडिया के पास ही एग्जिस्ट करती है और हिंदुइज्म में उसको बहुत माना जाता है। तो आज हमें उसी के बारे में जानना है। दो प्लेस है शंग्रीला घाटी। अब इस बात को हम आगे बढ़ाएंगे और आगे लेक्चर को समझते हैं। तिब्बत, क्योंकि तिब्बत बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको पहले ही बता के चलूंगा। तिब्बत बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट कंट्रीज में से एक कंट्री मानता हूं मैं तिब्बत। बट आप सबको पता है अनफॉर्चुनेटली तिब्बत के ऊपर चाइना का कंट्रोल है। 1950s के आसपास China sent its troops to the Tibet. Dalai Lama को इंडिया आना पड़ा, क्योंकि दलाई लामा जो स्पिरिचुअल गुरु हैं तिब्बतन के, और चाइना ने वो भाग के इंडिया आए। इंडिया ने उन्हें असाइलम दिया, असाइलम मतलब शरणार्थ, एट हिमाचल प्रदेश, धर्मशाला, मैक्लियोडगंज, और तभी से तिब्बतन्स वहीं पर ही रहते हैं। और चाइना ने उनके ऊपर बहुत अत्याचार किए हैं आज तक, जहां पे हमने देखा है और जितना हमने स्टडी किया है। तो बेसिकली तिब्बत एक स्पिरिचुअल सेंटर भी है अर्थ का। तिब्बत को आप हल्के फुल्के, इंडिया तो है ही है, इंडिया तो धर्मों का जबरदस्त एक, because Hinduism is not a religion, it's a way of life held by the honourable Supreme Court. तो तभी सबसे इंपॉर्टेंट सिटी ना यूनाइटेड स्टेट्स है, ना नॉर्वे है, ना डेनमार्क है, ना यूके है, कनाडा, स्विट्जरलैंड। सबसे इंपॉर्टेंट सिटी अगर आपको या फिर स्टेट आपको अगर वर्ल्ड में समझना है वो तिब्बत है। बट तिब्बत के ऊपर अनफॉर्चुनेटली चाइना का एक फोर्सफुल ऑक्यूपेशन है। मैं एक बात और कहना चाहूंगा कि अगर आज तिब्बत फ्री हो जाए तो वर्ल्ड में काफी स्टेबिलिटी आ जाएगी। अब इस बात का कुछ बहुत डीप रिलेशन है, अभी मैं उसको नहीं पूरा बता सकता, बट हाँ अगर आप तिब्बत इंडिपेंडेंट हो वर्ल्ड में बहुत स्टेबिलिटी एग्जिस्ट हो सकती है। ओके, तो शंग्रीला को तिब्बत में शामभाला बोलते हैं। वैसे शामभाला और शंग्रीला के नाम से चाइना और तिब्बत में और भी सिटीज हैं, बट जो शंग्रीला घाटी है उसे तिब्बतन में शामभाला बोला जाता है। ओके, तो हमें ये समझ के चलना है। ये तिब्बत की मैंने कुछ फोटोज डाली हैं जो आप देख सकते हैं। ये शंग्रीला घाटी की नहीं है क्योंकि वो एक हिडन घाटी है, वो एक छुपी हुई एक मिस्टीरियस वैली है, उसके बारे में आज तक कोई भी नहीं गया। जो कोई जो गया है उसके बारे में मुझे ड्यूटी है आपको बताना, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो अब हम बेसिकली इस मैप में ये समझेंगे कि तिब्बत का लोकेशन क्या है। जैसा कि आप जानते हैं अरुणाचल प्रदेश है, फिर सिक्किम आता है, भूटान, नेपाल तो इंडिपेंडेंट नेशन स्टेट्स हैं, फिर उत्तराखंड है, हिमाचल है और हमारा Ladakh, that is the Jammu and Kashmir. और ये सारा पार्ट इंडिया का ही है, which is forcefully held by the Pakistan. ये Kashmir was and will remain a integral part of India. चाहे पाकिस्तान हमारे अंदर आ जाए वो बात अलग है कि हम उसको भी मर्ज कर ले, बट कश्मीर तो सोचना ही नहीं है कि दूसरी बात कि वो इंडिया से अलग है। कश्मीर हमारा था, है और रहेगा। बट अब हम यहाँ पे समझेंगे, देखिए ये तिब्बत है।
ज्योग्राफिकली मैं आपको समझा देना चाहता हूं ताकि आपको आगे लेक्चर में कोई प्रॉब्लम ना रहे और आप लेक्चर में जुड़े रहिए, आपको काफी अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी। और स्पेशली इस लेक्चर को आगे करके आप कोशिश कीजिए कि आप उसे अवॉइड करें, आप इसको कंटिन्यूअस देखिए। जिंदगी के कुछ पल हैं वो मेरे को डेडिकेट कर दीजिए ताकि हम हमारे बीच में कुछ इंफॉर्मेशन शेयरिंग हो पाए, क्योंकि अल्टीमेटली मैं आपके फायदे की ही बात करूंगा। ओके, तो अब इसमें देखिए ये लोकेशन तिब्बत की है, चाइना ने इसको फोर्सफुली ऑक्यूपाई कर रखा है। अब शंग्रीला पड़ता कहां पर है, जो बिकॉज इट इज, कुछ लोग कहते हैं फिक्शनल है, कुछ लोग कहते हैं रियल है। अब माना जाता है कि अरुणाचल और तिब्बत के बीच में ये घाटी कहीं पे छुपी हुई है, जहां पर आज तक एक्चुअल में कोई जा ही नहीं पाया, ये माना जाता है। ओके, अब फिर सवाल ही खड़ा हो जाता है ना कि आज तक कोई जा नहीं पाया तो फिर ये झूठ ही होगा, बट हम आगे समझेंगे, हमें क्लैरिटी मिलेगी। ओके, चलिए आगे समझते हैं। अब let's understand the view point. The first view point says that it's a fictional place. Even जो तिब्बतन बौद्ध गुरु हैं दलाई लामा, ओके, जो करंट दलाई लामा है वो फोर्टीन्थ दलाई लामा है, और तिब्बत एक ऐसी कंट्री है जहां पे स्पिरिचुअल गुरु ही हेड होता है। तो बहुत पीसफुल लोग हैं और बहुत अच्छी शिक्षाएं हैं दलाई लामा जी की, अगर आप सुनेंगे बहुत अच्छी वैल्यूज वो प्रोपागेट करते हैं, उनके आप सुना कीजिए लेक्चर्स, बहुत आपको अच्छे लगेंगे। And he says like my religion is simple, my religion is kindness. बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं, आप उनको बारे में जरूर पढ़ाएगी। देखिए किसी भी धर्म के बारे में जो भी अच्छी बात मिले वहां से पढ़ लेनी चाहिए। ओके, अब जो दलाई लामा है वो भी ये कहते हैं, उन्होंने एक इंटरव्यू में बोला था कि ये एक फिक्शनल प्लेस है, मैं नहीं मानता कि ऐसी कोई जगह एग्जिस्ट करती है। अब हम दूसरा व्यू पॉइंट भी देख लेते हैं। Second view point says that this place exist in reality, but यहां पर हर कोई नहीं जा सकता। तो ये समझना होगा, क्योंकि अब देखिए वहां पे किस कोई गया नहीं है तो ये क्वेश्चनेबल हो जाता है कि भाई ये ऐसी जगह एग्जिस्ट करती भी है या नहीं करती, ये क्वेश्चन हमारे आगे खड़ा हो जाता है। तो इसलिए एक व्यू पॉइंट है जो कहता है कि झूठ है भाई, ये फिक्शनल है, बना रखा है आदमी की, क्योंकि देखिए मन है, मन में आप कुछ भी बना सकते हैं। और दूसरा कहता है कि नहीं ये एग्जिस्ट करती है, बट अगर ये एग्जिस्ट करती है तो हम आगे का लेक्चर अब कंटिन्यू करते हैं हमारा। तो आगे वो हमें क्या समझा रहा है अबाउट शंग्रीला। अब हम शंग्रीला पे आ जाते हैं। ओके, देखिए शंग्रीला घाटी is one such wonderful invisible place. It is a invisible place and a mysterious place where the effect of time stops and human doesn't grow old and humans can live as they want. Therefore it is also called as a spiritual control center of the earth. मतलब कि शंग्रीला एक ऐसी जगह है जहां पर जैसे जो इंसान जिस एज में गया तो वो करोड़ों साल तक उसी एज में रहेगा। मतलब मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि it is a deathless place, वहां पे इंसान नहीं मरता। तो अब तभी तो बोला जा रहा है कि that therefore it it is called as a spiritual control centre of this earth and it is invisible as well as a mysterious valley. आगे हम ये भी जानेंगे कि कौन यहां पर जा सकता है। ओके, चलिए आगे समझते हैं और क्या कहा गया है कि हमारे जो वेद्स हैं वो कहते हैं कि वेद्स में बताया गया है, आप वेदास को पढ़ेंगे तो आपको बहुत नॉलेज मिलेगी। क्योंकि ना देखिए कभी भी आपको अगर व्यू पॉइंट जनरेट करना हो ना या फिर किसी भी चीज के ऊपर बोलना हो तो उसके ऊपर आप तभी बोलिए जब आपने उसके ऊपर बारे में पढ़ा है। मैंने कहा कि हिंदुइज्म कुछ नहीं है, मैंने बोल दिया इस्लाम कुछ नहीं है, भाई मैंने उसके बारे में पढ़ा, मुझे ज्ञान तो है नहीं। तो ऐसे बोल देना कि भगवान नहीं है, तो उसका प्रमाण, उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा आपको पहले, ऐसे नहीं आप डायरेक्टली कह सकते। तो according to our Veda there are 64 dimension, हम 3 डायमेंशन में रहते हैं और जो शंग्रीला है ये 4 डायमेंशन का पार्ट है। आगे देखते हैं, ShangriLa Valley lies on our earth. ये मैंने आपको शुरू में ही बताया कि ये धरती पर ही है। It is a secret place between India and Tibet where even today all the divine, यहाँ पे जितनी भी जड़ी बूटियां हैं वो एग्जिस्ट करती है। मैं आगे भी आपको एग्जांपल देता हूँ। जब रामायण में लक्ष्मण भगवान जो श्री राम भगवान के भाई थे, जब आ, आ, उनको आ, अपने बाणों से आ, मार दिया गया था बाय द मेघनाथ, तो उस टाइम श्री हनुमान भगवान श्रीलंका से राजवैद्य को उठा लाए थे और राजवैद्य ने कहा कि लक्ष्मण का जीवन बचाया जा सकता है, बट उसका एक तरीका है कि आपको हनुमान भगवान जी आपको जाके हिमालय से संजीवनी बूटी लानी होगी। और कहते हैं कि वो जो संजीवनी बूटी है वो शंग्रीला में ही एग्जिस्ट करती है। आप देखिए लिंकेजेस आप देखेंगे आपको बिलीफ होगा कि ये जगह सच में एग्जिस्ट करती होगी, तो वो माना जाता है कि वो वहीं से लाया गया। ओके, तो बेसिकली हम शंग्रीला के बारे में क्या जान रहे हैं कि ये जो जगह है, देखिए one thing that you should understand कि जो हिमालयाज है ना, एक तो आप इसके बारे में आपको जरूर बताना चाहूंगा, हिमालयाज बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे जो एक फेमस पोएट है इकबाल, उन्होंने कहा है कि ये संतरी हमारा, ये पसबान हमारा, बहुत अच्छा बताया उन्होंने हिमालयाज के बारे में। हिमालय स्पिरिचुअल और रिलीजियस सेंटर तो है ही है अर्थ का, बट ये हमारे लिए एक रूफ की तरह काम करते हैं, ये हमें प्रोटेक्ट करते हैं हिमालयाज। भगवान ने हमें हिमालयाज की तो सभी धर्मों को पूजा करनी चाहिए कि इतनी इंपॉर्टेंट, इतनी अच्छी जगह है हिमालयाज। देखिए माउंटेन रेंजेस तो वर्ल्ड में है, हजारों लाखों माउंटेन रेंजेस हैं, कॉकस है, एंडीज है, रॉकीज है, कितनी माउंटेन रेंजेस हैं, बट हिमालयाज में कुछ अलग ही अट्रैक्शन है, वो आपको खींचता है। आपने देखा होगा कि आपको जब भी हिमालयाज खींचेगा आप दौड़े चले जाएंगे। तो हिमालयाज हमारे लिए भगवान है, सब कुछ है हमारे हिमालयाज। वो पूरा हिंदकुश से लेके कहां तक, वो Patkai Bum, Arakan Yoma into the Myanmar, या फिर आप कराकोरम से लेके into the Jammu and Kashmir to the Arunachal, Deepu La तक देख सकते हैं। कितना बड़ा हिमालय का माउंटेन रेंज है। तो हिमालय हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप एक बात और समझेंगे कि हमारे कितने देवी देवताओं का वास है, तो ये रिलीजियस और स्पिरिचुअल सेंटर तो हो ही गया, हमारे शिवा भी हिमालयाज में ही रहते हैं। तो मतलब कुछ तो इस जगह में होगा ऐसा। बद्रीनाथ, केदारनाथ, कामाख्या मंदिर, क्या क्या नहीं है, श्री माता वैष्णो देवी, अमरनाथ, क्या क्या नहीं है हिमालयाज में, मतलब कुछ तो है इस जगह में बात। ओके, तो इट मींस कि हिमालयाज का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। हिमालयाज से आप कभी भी मत टूटिएगा, हिमालयाज ही आपको साथ देंगे एंड में। ओके, तो आगे हम समझते हैं अपने लेक्चर को।
अब इस जगह के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। Like it is said that this place has a link with universe. जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि शंग्रीला का डायरेक्ट लिंक है यूनिवर्स से। यूनिवर्स हो गया, पैरेलल यूनिवर्स हो गया, मल्टीवर्स हो गया, इन चीजों को आप पढ़िएगा आपको काफी नॉलेज मिलेगी। और यूनिवर्स तो मतलब ब्रह्मा विष्णु महेश, विष्णु भगवान और ब्रह्मदेव और शिवा, वही इसको पूरा रेगुलेट करते हैं। शिवा ही है वैसे सब कुछ, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन सब कुछ वही है, वही चला रहे हैं सब कुछ। Okay, the for example one second of Shangri-La is a crore of year of this earth. मतलब वहां पे एक सेकंड निकलेगा यहाँ के करोड़ों साल, तो आप समझ सकते हैं वहां पे क्लाइमेट चेंज या इन चीजों का कोई इफेक्ट नहीं होता। Okay, the power of life mind soul increases to. यहाँ पे शंग्रीला में आके एक इंसान की जो सोल है, जो एनर्जी है, जो माइंड है, जैसे हम कहते हैं ना कि हम हंड्रेड परसेंट अपने माइंड का यूज नहीं कर सकते, वो एक सर्टेन लेवल तक बढ़ जाता है। तो ये बहुत बड़ी बात है। Let's say suppose a person entered, अगर कोई पर्सन बीस पच्चीस साल की उम्र में वहां पे एंटर हुआ तो वो बहुत लंबे टाइम पीरियड तक उसी ही एज में रहेगा। This is to be remembered. There is no, हाँ ये आपको याद रखना है कि शंग्रीला में ना तो सूर्य है ना चंद्रमा है, बट कहते हैं कि एक दूधिया प्रकाश है, एक एक रोशनी है जो है जबरदस्त। ओके, और वहां पे टाइम एग्जिस्ट करता नहीं है, तो मतलब टाइम है, अगर है भी तो वो शून्य के बराबर ही है। जैसे आपने पढ़ा होगा कि आ, हमारी अर्थ पे 24 घंटे होते हैं, एक दिन 24 घंटे का है। ऐसे ही आ, कई प्लैनेट्स पे एक दिन 23 साल का है, 40 साल का, मतलब वहां पे समय की गति धीरे हो गई। यही तो हमें समझना है कि कुछ धरती पर भी ऐसे एग्जिस्ट करते, कुछ जगहें हैं ऐसी, जैसे आपको जैसे बरमूडा ट्रायंगल है, वहां पे भी मतलब कहते हैं कि कुछ चीजें हैं जहां पे गुरुत्वाकर्षण, वहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जिस्ट ही नहीं करा करती। तो ये कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। चलिए आगे हम समझते हैं कि एक्चुअली वहां पर एंटर कौन कर सकता है। चलिए अब क्वेश्चन राइज होता है, क्योंकि मैंने आपको शुरू से बताया कि वहां पर आज तक तो कोई जा नहीं पाया, तो वहां पे एग्जिस्ट कौन कर सकता है, कौन एंटर कर सकता है। चलिए इसको भी हम जान लेते हैं। देखिए, a person who is awakened और एनलाइटेंड, इन शॉर्ट अ योगी और अ संन्यासी, तभी माना जाता है, बिल्कुल आप पकड़िए बात को, कि तभी माना जाता है कि जो इतने सारे योगी हैं, संन्यासी हैं, वो शिवा की भक्ति में हिमालय पर ही क्यों बैठे हैं, वो अंडमान निकोबार में जाके पूजा क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि हिमालय ही है जो शंग्रीला में लेके जा सकता है। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि सारे योगी उसी चीज के लिए तप कर रहे होंगे, बट एक बहुत बड़ा सेक्शन है योगियों का जो उसी के लिए तप कर रहा है, जो शंग्रीला में एंटर करना चाहता है। कुछ ना कुछ तो रिलेशन होगा। मैं आपको पॉइंट्स, मैं एक चेन बना के दे रहा हूं आपको कि जिससे आपको बिलीव होगा कि हाँ ये प्लेस एग्जिस्ट करती है। आगे देखते हैं अब हम महाअवतार बाबा जी एंड शंग्रीला। भाई महाअवतार बाबा जी के बारे में तो क्या कहें, आ, ये एक बहुत फेमस योगी हैं जिनकी उम्र आज के वक्त कुछ 2000 या 2500 या 3000, 2 से 3000 साल के बीच में इनकी एज है। ये एक डेथलेस योगी हैं।
इनकी आज भी एज 20 से 25 साल है। अगर आपको इनके बारे में जानना है तो आपको मेरा सेपरेट वीडियो है महाअवतार बाबा जी पे, उनके बारे में देखिएगा। महाअवतार बाबा कहते हैं कि महाअवतार बाबा जी के ही मन पर ये शंग्रीला घाटी चलती है और वो आज भी अपने शिष्यों को दर्शन देते हैं आकाश मार्ग से उतर के। ये काफी इंपॉर्टेंट बात है। तो महाअवतार बाबा जी जो हैं उन्होंने आदि शंकराचार्य जिन्होंने चार धाम की स्थापना करी उनको भी दीक्षा दी थी। तो हमें ये बात याद रखनी होगी कि जो महाअवतार बाबा जी हैं वो यहाँ पर रहते हैं। कहा जाता है, ये कई टेक्स्ट बुक्स में पढ़ा गया है। अगर आपको परमहंस योगानंद जी को आप फॉलो करते हैं तो आप उसमें देख सकते हैं। तो महाअवतार बाबा जी का मैंने शंग्रीला घाटी से रिलेशन आपको बता दिया है। उसके बाद थ्री सेंटर्स, जैसे हर इंस्टीट्यूशन के कुछ स्कूल्स होते हैं वैसे ही इनके भी कुछ स्कूल्स हैं शंग्रीला के, हम समझ लेते हैं। ज्ञानगंज मठ, सेकंड इज सिद्ध विज्ञान आश्रम और योग सिद्धाश्रम। यहाँ पे करोड़ों साल तक योगी, मुनि, ऋषि, सन्यासी तप में लीन हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे हम बात करते हैं ना कि स्वर्ग या फिर जन्नत, बिल्कुल वैसी ही जगह है शंग्रीला, बिल्कुल वैसी। और यहाँ पे तीन स्कूल्स और मोनेस्ट्रीज हैं इनकी, क्योंकि शंग्रीला के बारे में थोड़ा बहुत बुद्धिज्म में भी माना जाता है, बट दलाई लामा जी के अलग व्यू पॉइंट्स हैं। एक बुक है द लॉस्ट होराइजन। जैसे मैंने आपको शुरू में ही कहा कि मैं इंफॉर्मेशन जो देता हूं वो ये नहीं कि इधर उधर से पकड़ा दो पॉइंट और आपको दे दिया। I collect the original information, authentic information, उसके बेस पे मैं आपको डिलीवर करता हूं। तो एक बुक है the lost horizon by James Hilton, मैं आपको ये बुक दिखा भी देता हूं। This is the book, okay, ये बुक है, आप इसको अमेज़न पे भी मिलती है और, और भी आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, ऑफलाइन भी मिल जाएगी ये बुक द लॉस्ट होराइजन। इसमें काफी ज्यादा अच्छे से शंग्रीला के बारे में बताया गया है। वैसे तो इस, मैंने पूरा पढ़ रखा है इसको, कई बार पढ़ा है इस बुक को, तो इसमें काफी अच्छे से बताया गया है। पर इसकी कहानी कुछ कहीं और से शुरू होती है, आप पढ़े बहुत मजा आएगा आपको पढ़ने में, पढ़िएगा। थोड़ा सा इंग्लिश लेवल हाई है तो साथ में डिक्शनरी या मोबाइल डिक्शनरी को खोल के रखिएगा, आपको समझ में आ जाएगी। क्योंकि मैंने तो इसको दो तीन बार पढ़ा है तो काफी अच्छे से शंग्रीला के बारे में इसमें इसके इसमें बताया गया है। वैसे कहते हैं कि हॉलीवुड में एक मूवी भी है द लॉस्ट होराइजन, ये सब चीजें आप थोड़ा देख लीजिएगा, ओके, क्योंकि मेरा काम है आपको सही इंफॉर्मेशन देना। भगवान कल्कि एंड तिब्बत शंग्रीला, ये समझने की चीज है। देखिए कहते हैं कि हर युग में विष्णु भगवान अवतार लेते हैं। जैसे हमने देखा द्वापर युग में, त्रेता युग में और सतयुग में, अलग अलग युगाज में भगवान के अलग अलग अवतार हुए। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, लीला पुरुषोत्तम श्री कृष्ण, बुद्ध भगवान को भी एक लॉर्ड विष्णु का ही अवतार माना जाता है, बट उसमें थोड़े सेग्रीगेशन भी है क्योंकि भाई मेरे को तो क्लियर आपको बताना है। और वामन अवतार हो गए, बहुत सारे अवतार हैं लॉर्ड विष्णु के। तो उसमें से जो कलयुग में जो अवतार आएगा, के ए एल, कल्कि अवतार आएगा। कहते हैं कल्कि अवतार एक श्वेत, एक सफेद घोड़े पर आएंगे और वो सबका वध करते चले जाएंगे जो गलत रास्ते पर है। बिल्कुल वो आ सकते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से हम सोचेंगे भाई टेक्नोलॉजी है, हमने तो बड़े बड़े बॉम्ब्स बना लिए, ये सब एक्सटिंक्ट हो जाएगा एक टाइम के बाद।
अभी हम जैसे एक गेंद को हमने हवा में उछाला वो नीचे गिरती है, वैसे ही ये एआई वगैरह हम धीरे धीरे दोबारा स्टोन एज में पहुंचेंगे एक टाइम, और दोबारा रिलीजन और स्पिरिचुअलिटी बूम पर आएगा, और तब कल्कि भगवान आएंगे। कहते हैं कलयुग के एंड में। अब उसका तिब्बत और शंग्रीला से क्या रिलेशन है? कहते हैं कि उनका जन्म जो है वो शंग्रीला में ही होगा या शामभाला में, which is located into the Tibet. अब ये मुझे, मैं भी आपको बता दूं कि ये क्लैरिटी नहीं दी गई कि जो ऑलरेडी सिटी है शंग्रीला या शामभाला तिब्बत में, या फिर शंग्रीला घाटी की बात की, घाटी की बात आ, की जा रही है इसमें। ओके, बट जो कल्कि भगवान है उनका जन्म तिब्बत में ही होगा। और ऐसे ही आप समझिए कि ऐसे ही चाइना थोड़ी ना कंट्रोल करके बैठा होगा तिब्बत के ऊपर, कुछ ना कुछ इसमें लिंकेज है। After that we are having the further Mount Kailash in Tibet. बिल्कुल भाई, जो हमारे शिव भगवान हैं उनका घर भी तिब्बत में है, माउंट कैलाश। और माउंट कैलाश अगर तिब्बत में है तो इट मीन चाइना ने उसको अपने कंट्रोल में लिया हुआ है, ये एक बहुत गलत बात है। तो जो माउंट कैलाश है, अगर आप देखेंगे माउंट कैलाश में, जैसे मैंने आपको बताया कि शंग्रीला में लाइफ एक सर्टेन लेवल तक बढ़ जाती है, आपकी सोचने समझने की क्षमता, तो वैसे ही अगर आप माउंट कैलाश के आसपास जाएंगे तो वहां पर जो आपके नाखून है, बाल हैं, बहुत तेज गति से बढ़ने लग जाएंगे। वहां पे जीवन बहुत तेज गति से बढ़ने लग जाता है। ये सच्चाई वाली बातें हैं माउंट कैलाश के बारे में। तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि माउंट कैलाश भी तिब्बत में ही है। ओके, इसके बाद हम आगे देखते हैं चाइना एंड शंग्रीला। देखिए ये क्योंकि I am a teacher of the political science optional as well as the G S two I R, तो मैंने आई आर को और पॉलिटिकल साइंस को बहुत वास्ट पढ़ रखा है। मैंने एम ए भी किया हुआ है पॉलिटिकल साइंस में और काफ़ी इसके ऊपर रिसर्च भी कर रखी है इन टॉपिक्स पे। कहते हैं, अभी कहने की बात है, देखिए मैं आपको दोनों रीजंस बता सकता हूं। एक तो रीजन ये माना जाता है कि चाइना ने जो वहां के जो प्रीमियर थे, जो वहां के लीडर थे माओ, तो उनको एक सनक सवार थी आ, उन्हें अमर रहने की, तो उन्होंने इसलिए 1962 में इंडिया के ऊपर अटैक किया था, ये माना जाता है। ओके, कि और जो चाइनीज आर्मी है वो शंग्रीला घाटी को ही ढूंढती रहती है, ये कहा गया है कई बुक्स में, कई आर्टिकल्स में और कई और जगह मैंने इसको पढ़ा है। बट मैं आपको और भी व्यू पॉइंट्स बता देता हूं, क्योंकि अगर चाइना सिर्फ शंग्रीला को ढूंढ रहा है तो चाइना ने तो ताइवान को भी ऑक्यूपाई करने की कोशिश की है, हांगकांग पे भी फोर्सफुल ऑक्यूपेशन किया है, तिब्बत पे भी फोर्सफुल ऑक्यूपेशन किया है। तो मैं आपको दोनों पॉलिटिकल व्यू पॉइंट, क्योंकि this is geo politics, geography as well as politics, और geo economics, geography as well as economics. तो चाइना तो बहुत सारी, क्योंकि कम्युनिस्ट है वो, बहुत सारी जगहों पे अपना कंट्रोल एस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं। फोर्सफुल ऑक्यूपेशन, ट्रांसग्रेशन, इंकर्शन, ये कम्युनिस्ट होता ही ऐसा है बिल्कुल, कि मतलब उनकी आइडियोलॉजी थोड़ी ऐसी रहती है। चाइना की तरफ आइडियोलॉजी ऐसी ही है। तो चाइना आप कहते हैं कि चाइना ने शंग्रीला, जो इंडिया में अरुणाचल के ऊपर क्लेम करते हैं, क्योंकि China claims Arunachal on the basis of birth place of six Dalai Lamas, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि वो स्पिरिचुअली वो अरुणाचल के ऊपर क्लेम करते हैं। तो कहते हैं कि चाइना और शंग्रीला का ये कुछ है कि चाइना शंग्रीला को ढूंढता रहता है इनटू द तिब्बत, वो बहुत टाइम से ढूंढ रहा है। ओके, तो ये भी एक फैक्ट है जो मैं आपको बताना चाहता था। तो इसके बाद this is the entire information that I shared with you about the Shangri-La. शायद से आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा, आपको कुछ बातें पता चली होंगी, बट हाँ कुछ ना कुछ लिंक है, चाहे चाइना के पर्सपेक्टिव से, चाहे माउंट कैलाश, चाहे भगवान कल्कि। आप पूरे लेक्चर को दो तीन बार देखिए, आई रिक्वेस्ट यू, या फिर इसका एक कंटेंट तैयार कीजिए और इसको और आप अपनी इंफॉर्मेशन इसके अंदर एसिमुलेट कीजिए, बट कुछ ना कुछ तो इसमें एग्जिस्ट करता है। ये ऐसे ही कोई जगह नहीं है कि हमने फिक्शनली उसको कहते हैं, कुछ पुरानाज में भी इसके बारे में बताया गया है अबाउट द शंग्रीला। तो ये एक मतलब कि बहुत बड़ी बात हो जाती है हमारे लिए कि हम एक ऐसे, Hinduism is a endless religion, Hinduism एक बहुत ही अलग टाइप का रिलीजन, दैट्स वाई कि हिंदुइज्म आपको ये नहीं कहेगा कि ये करो ये करो, वो भगवान से डायरेक्ट आपका कनेक्शन बनवाएगा। वो जो शिवलिंग की पूजा जल और दूध चढ़ा के कर रहे हैं उनसे भी शिवा को कनेक्ट करवा देगा, और जो लोग कभी भी शिवलिंग पे जल नहीं चढ़ाते बट वो संन्यास में हैं और वो तप कर रहे हैं, उनको भी शिवा से कनेक्ट करेगा। बट अगर आपको शिवा से कनेक्ट करना है तो आपको हिमालयाज में जाना होगा, क्योंकि हिमालयाज हमें ये बताते हैं कि हम इतने छोटे हैं। हिमालयाज की बड़ी बड़ी चोटियां देख के बड़े से बड़ा इंसान देखता है कि उसका महत्व क्या है, वो क्या है इस दुनिया में, कुछ भी नहीं है। तो आप हिमालयाज, शंग्रीला, तिब्बत, माउंट कैलाश, कल्कि, ये सब चीजों को अगर हम कनेक्ट करके पढ़े तो हमें काफी अच्छी इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो सकती है। So into this lecture I just want to share a little bit of the information that I have collected. शायद से आपको इससे इसके काफी कुछ समझ आया होगा, आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप uh, मेरे को सपोर्ट कीजिएगा। I am very much thankful to all of you for listening to me. God bless you all.